तो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने moto G51 mobile में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं, चाहे वो आपका फ्री फायर हो या फिर पबजी हो या फिर बीजीएमआई हो, कुछ भी हो, आप उस एप्लीकेशन को बहुत ही आसान तरीके से हाइड कर पाओगे और उसको जो है लॉक लगा पाओगे। तो कैसे करना है दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल का जो प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है और यहाँ से आपको एक मैं एप्लीकेशन बताऊंगा लॉन्चर। तो यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च कर देना है, यहाँ पर लिख देना है माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर लिखना है आपको सर्च बार में और सर्च कर देना है। दोस्तों मैं माइक्रोसॉफ्ट की क्यों एप्लीकेशन बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट को तो आपने सुना ही होगा कहीं ना कहीं से, ये कि बहुत ही अच्छी सिक्योरिटी के मामले में बहुत ही अच्छा है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। ये माइक्रोसॉफ्ट का ही जो लॉन्चर है, तो आप इसको इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ट्रस्टेड एप्लीकेशन हैं। तो आपको करना क्या है, इसको इंस्टॉल कर लेना है और इसको इंस्टॉल करने के बाद की जो सेटिंग है वो आपको बहुत ही ध्यान से देखना है, नहीं तो आपका ऐप हाइड जो है वो अच्छी तरीके से काम नहीं करेगा। तो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर देखिए इंस्टॉल हो रहा है और कुछ वेट करते हैं, यहाँ पर अभी ये इंस्टॉल हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये जो एप्लीकेशन है ये इंस्टॉल हो चुकी है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो ये इस तरीके से दिखाई देगा। अब यहाँ पर गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है, देन यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है, इसको फिर से अलाउ करना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। तो यहाँ पर मैंने कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ से आपको स्किप कर देना है, यहाँ से देखिए लिखा हुआ है स्किप, तो इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से नॉट नाउ कर देना है। देन आपके पास ये एप्लीकेशन आ जाएंगी, इनमें से कोई फेवरेट एप्लीकेशन जो चूज़ करना चूज़ कर लीजिए, नहीं तो आप ऐसे ही आगे बढ़ सकते हो। यहाँ पर फिर से आपको कंटिन्यू कर देना है। ध्यान से दोस्तों दोस्तों देखना, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करना, नहीं तो आप हाइड नहीं कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पर आ चुका है लेट्स गो, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सबसे पहले इस पर टिक मार्क करना है। देन आपको यहाँ पर सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है, तो इस पर क्लिक करेंगे हम और ये जो आपका ऐप है उसके बाद फिर से आपको नीचे वाले पर क्लिक करना है, यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पर, और फिर से आपको ऑलवेज पर क्लिक करके इसको कर देना है। तो देखिए अब ये आपका जो लॉन्चर है वो सेट हो चुका है। अभी आपका लॉन्चर जो है आपका सेट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, ऐप को हाइड करना है। तो इसके लिए आपको जाना है अपने ऐप ड्रॉअर में। तो यहाँ पर ऐप ड्रॉअर में आ गए। अब यहाँ पर देखिए थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, ये साइड में थ्री डॉट्स आ चुके हैं, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है हिडन ऐप्स, तो आपको हिडन ऐप्स पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर फिर से आपको Hide apps पर क्लिक करना है। देन आपको यहाँ से अपने जिस भी ऐप्स को हाइड करना है उनको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं कुछ ऐप्स को हाइड कर लेता हूँ। उसके बाद आपको डन पर क्लिक करना है और डन पर क्लिक करेंगे तो ये एप्लीकेशंस आपकी हाइड हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हो कि सेटिंग का आइकन दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको पासवर्ड इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पर सेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से स्किप पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको पासवर्ड बना लेना है और फिर से चार अंकों का पासवर्ड कन्फर्म कर देना है। देन आपका पासवर्ड भी लग चुका है। अब दोस्तों वो एप्लीकेशन जो मैंने हाइड कर चुका हूँ वो यहाँ से जो है हाइड हो चुकी हैं। अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
तो यहाँ से देखोगे तो आपकी वो एप्लीकेशन जो है वो हाइड हो चुकी है। यहाँ पर देखो तो ये एप्लीकेशन आपकी हाइड हो चुकी है, मैंने क्रोम को भी हाइड किया था। तो अभी दोस्तों आपको देखना होगा इन एप्लीकेशंस को, तो कैसे देखना है, फिर से आपको ऐप ड्रॉअर में जाना है और यहाँ से थ्री डॉट पर क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पर हिडन ऐप्स पर क्लिक कर देना है और आपको पासवर्ड अपना डाल देना है। और जैसे डालोगे तो आपकी वही एप्लीकेशन यहाँ से हाइड हुई एप्लीकेशन दिख जाएंगी। अब यहाँ से इनको अनहाइड पर क्लिक करके फिर से अनहाइड कर सकते हो और यहीं से आप इनको ओपन भी कर सकते हो। तो यहाँ से चलिए मैं इनको अनहाइड कर देता हूँ सभी को, और आप भी इसी तरीके से कर लेना। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।